नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। पूरी दुनिया के नाक में दम करने वाले चीन को उसी के देश की महिला ने उसे बेदम कर रखा है। सिर्फ बेदम ही नहीं बल्कि चीन सरकार को इतना मजबूर कर दिया कि चीन की सरकार को उस महिला के सामने झुकना पड़ा है। आखिर कौन है ये महिला और कैसे इसने चीनी सरकार को सबक सिखाया है, आपको बताते हैं। चीन के गुआंगडोंग प्रांत में एक ऐसा हाईवे है जिसके बीचों बीच एक घर है जिसे देखकर आप चौंक जाएंगे। उस घर की मालकिन हाईवे पर गाड़ियों की तेज रफ्तार के बीच अपना जीवन व्यतीत कर रही है। आप सोचेंगे भला ऐसा कैसे हो सकता है और हाईवे निर्माण के दौरान स्थानीय प्रशासन ने उसे क्यों नहीं हटाया। दरअसल जिस वक्त वहां हाईवे का निर्माण किया जा रहा था उस वक्त स्थानीय प्रशासन ने बीच रास्ते में आ रहे उस घर को हटाने की काफी कोशिश की। उस घर की मालकिन वहीं पर रहने पर अड़ी रही और हटने से इनकार कर दिया। इसके बाद उसे छोटे से घर के चारों ओर एक राजमार्ग का पुल निर्माण कर दिया गया। अब महिला गाड़ियों के बीच अपना जीवन बिता रही है। हाईवे निर्माण से पहले घर की मालकिन एक दशक तक सरकार को अपना घर बेचने से इनकार करती रही। उसने सरकार से इसके लिए मिलने वाले मुआवजा लेने से भी इनकार कर दिया। तस्वीरों को देखकर पता चलता है कि दक्षिण चीन के गुआंगडोंग प्रांत में बनाए गए हाईजुआंग ब्रिज के बीच वो महिला अपने छोटे से घर में रह रही है। एक मंजिला यह फ्लैट 40 वर्ग मीटर का है। गुआंगडोंग टीवी स्टेशन के अनुसार यह घर 4 लेन के ट्रैफिक लिंक के बीच में एक गड्ढे में स्थित है। उस घर की मालकिन का नाम लियांग है। द सन की रिपोर्ट के मुताबिक वो महिला वहां से स्थानांतरित होने के लिए इसलिए सहमत नहीं हुई थी क्योंकि सरकार उसे एक आदर्श स्थान पर बसाने में नाकाम रही। उसने कहा, आपको लगता है कि यह माहौल खराब है, लेकिन मुझे लगता है कि यह शांत है, मुक्त है, सुखद है और आरामदायक है। उसने कहा कि यह परिणामों से निपटने के लिए खुशी थी और यह नहीं सोचती कि दूसरे लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं।